एक लड़की के साथ जबरदस्ती होती है और उसके बाहद ओ किसी से भी बात नहीं करती है। उसके साथ जो हुआ था इसके बारे में वो किसी को भी पताना नहीं चाहतीं थी। इस सब से उसे खुद को बहुती ज़्यादा तकलीफ हो रही थी। क्या इन सब से उभर बाएगी या हम आज के अमारी मूवी स्पीक 2004 की एक हॉलिवड ड्रामा मूवी में देखेंगे ये मूवी एक बहुत ही अच्छे से मैसेज के साथ आती है तो अंतक इस वीडियो को ज़रूर देखिए अगर आपको वीडियो चलगता है तो प्लीज ज़र से लाइक और कमेंट जरूर कर दीजिए बिना किसी दरी के एक्स्परेशन स्टार्ट करते हैं मूवी स्टार्ट होती है और हम अमारी में क्यारेक्टर मिलिंडा को देखते हैं वो अपने मूव बर जैसे किसी ने उसे स्टीच कर दिया हो इस तरीके से पेंट कर रही थी उस मलिंडा उसे उतनी ज्यादा लाइक नहीं करती है पर उस स्कूल में नहीं है उसे फ्रेंड की जरूरत पढ़ेगी और उस वज़े से मलिंडा उसकी फ्रेंड बनने के लिए मान जाती है वो बहुत ज्यादा बोलती थी तो मलिंडा को ज्यादा बात करने की जरूरत नहीं ब बना डेव हमारा वह बहुत ऑब ब्रेव कैरेक्टर है उसे जो लगता है यह पाथ वह कहते था है इससे reconoc अग्ली लगती है इसके बाद हमें मलिंडा अपने समर ब्रेइक के पहले अपने फ्रेंस के साद एक पार्टी जा रही थी यह सीन हमें बीच-बीच में दिखते रहेंगे और हुआ क्या था इसके बारे में पता चलेगा मलिंडा कैफेटेरिया में आई तो हर को इसका मज़ा कुड़ा रहा था तो वहां से चली जाती है हम देखते कि उस रात पार्टी में मलिंडा बहुत ही जदा जराय थे जिनका नाम था फ्रीमन फ्रीमन सबसे कहते हैं कि इसी ग्लास में तुम अपने आपको ढूंड पाओगे अब इस मुमेंट पर तुम्हें क्या फिल हो रहा है इसके बारे में तुम्हें ड्रॉ करना है कोई भी अपनी फिलिंग्स बताता नहीं तो फ्रीमन कहते है किस तरीके से वर्ल्ड की वजए से अपनी फिलिंग्स दबा देना तुम सीख चूके हो तुम्हें अपनी इमेजिनेशन को फिर से स्टार्ट करना पड़ेगा उन्होंने हर एक स्टोरन को अलग अलग सबजेक्ट दिया जिस पार उन्हें पूरे सेमिस्टर में ड्रॉ करना इसमें मैं क्या ही कर लोंगे फ्रीमन गयते हैं कि तुम ट्रॉ कर कर देखा वो बेसिक साथ ट्री बना देती है फ्रीमन ने कहा कि सेमिस्टर के खतम होते हुए इस ट्री में बहुत सारे चेंजेस आएंगे मलींडा की एक बेस्ट्रेंड थी जिसका नाम ता रेचल ये भी उससे आज कुछ भी बात नहीं करती मलींडा ने अपसेट होकर अपने रूम में खुद को ढख लिया था उसकी मदर उसे देखती है पर मलींडा ने कहा कि सब कुछ ठीक है मदर हमेशा बहुत ही बीजी रहते थी तो मलींडा पर जादा ध्यान नहीं रख पाती है मलींडा उससे आप बात नहीं कर रहे तो खुद बात करना अगर बन करते हैं तो कितने टाइम तक वो रह सकती है उसकी फ्रेंड हेदर तो खुद बहुत जादा बात करती थी तो मलींडा उपको जादा बात करने की ज़रूत नहीं बढ़ती है आज इनके क्लास में उनके टीचर ने ये बात डेव को थोड़ी सी भी अच्छी नहीं लगती है, उनके खिलाफ खड़ा हो गया, कहता है कि आप रिजिस्टो, आपके खयाले पुराने जमाने के, इसी वज़े से आप ये सब भोल रहे हो, नेग उसे दबाने की कोशिश करता है पर डेव खुद क्लास से बहार चला गया, अगली सेन में मलीडा के साथ वॉश्चरूम में उसकी फ्रेंट रेचल थिया, मलीडा उसे बात करने की कुशिश कर दिया पर रेचल ने उसे पूरी तरीके से इग्नोर कर दिया, और वहाँ से चली गए, मलीडा ने वाश्रूम में एक गलत चीज लिखे, तो इस वा वात ये अच्छे से बात करता है और ये डांस करने लग गए थे डांस करते करते बारिश आके तो एक दुसरे को किस करते अगली दिन लैब में इन्हें एक्स्पिर्मेंट करने के लिए एपल दिया गया था मलिंडा अपने खुद के ख्यालों में थी तो उसे ओखा लेती है उसके करीब आकर वो दुसरी लड़कियों के साथ फ्लर्ट कर रहा था तो मलिंडा को ये बहुत ही अंक्वटेबल लगा उगसे में वहाँ से चली जाती है हेदर के फ्रेंड्स ने उसे का कि मलिंडा बहुत ही अजीब है हमारे ग्रूप के साथ अब वो नहीं रह सकती मलिंडा भी फ्रीमन के पास आ जाती है फ्रीमन कहते कि तुम यहाँ पर लंच कर सकती हो पर सिर्व तुमें ड्रॉ करना पड़ेगा उन्होंने कहा कि क्या टो फ्रीमन ने कहा कि एक ट्री इमेजिन करो जो मलिंडा को इमेजिन हुआ वह उसे ट्राव करने के लिए कहते हैं अब मलिंडा स्कुल में किसी से भी बात नहीं करती थी स्कूल के क्लॉजेट में जाकर वही पर हैंगाउट करती थी आब ठैंक्सगिविंग आ चुका था म मलिंडा की मदर को जादा अच्छा टर्की बनाना अताने तो इस वज़े से उइरिटेट हो गई थी फादर ने इस सब बात रियलाइज की और मलिंडा को डोनट खाने के लिए लेकर गये मलिंडा उन्हें सब कुछ बताना चाहती थी पर कुछ भी बता नहीं पाती घराने पर तो एक बहुत या अच्छा आर्ट मलिंडा ने बनाय हुआ था फ्रीमन कहता है कि इस आर्ट में हम एक बरबात हुए हॉलिडे में एक परसन छुपावा देख सकते हैं मलिंडा सप्रेज थी कि उसकी फिलिंस को भी कोई जान सकता है नेक्सिन में इनकी स्कुल में एक गेम जहाँ पर मलिंडा जाती है उसके बीचे एक लड़की बेटी थी उससे गहती है जिस पार्टी में तुमने पुलीस को भेजा था उस पार्टी में मेरा प्रदर भी था और वो अरेस्ट हो गया गेम चलता लक्त उसे वो बुली करती है अब हम फिर से पार्टी देखते है प पर से अपनी गाड़ी में लेकर गया और वहाँ वर्खिस करने लग जाता है उसके साथ वो जबर्दस से इंटिमेट हो गया इस इंसिड़न की वज़े से मलिंडा ने पुलीस को कॉल किया था इसी वज़े से बहुत ही जादा और डिस्टरब थी अब हम समझ सकते हैं कि उस साथ आज जो भी हो रहा है फ्यूचर में तुम सब कुछ भूल जाओगी यह सब चीज़े मैटर भी नहीं करेंगी नेक सिन में देखते हैं कि जब क्लास चल रही थी तो रेचल को टीचर का पॉइंट अच्छा नहीं लगता टीचर गुस्सा होकर पूरी क्लास को उसी पर एक ऐसे लिखने के लिए मजबूर करती है अगली क्लास में फ्रीमन का बजेट कट हो चुका था यानि कि जो टीचर एक्च्वल में अच्छे है उनी का बजेट कम किया जाता है जो बीना किसी रीजन की बच्चों को तंग करते हैं उनका खुछ भी नहीं होता ये बात लाती है फादर ने भी नोटीस किया था कि मलिंडा आशकल ट्रॉ कर रही है तो उसके लिए बहुत ही अच्छे ड्राइंग बूक को लेकर आते हैं नेक सिन्में नेकते कि हिदर मलिंडा से बात कर दिया उसने कहा कि जब में स्कूल में निउ थी तो तुमने मुझे बहुत ह लाती थी आशकल तुम बहुत ही ज़्यादा डिप्रेस रहती हो और में तुम्हारी फ्रेंड नहीं रह सकती तुम डॉक्टर के पास जाओ तुम्हें हेल्प की जरूरत है मलिंडा को इस बात से बहुत ही बुरा लगता है मलिंडा फ्रीमन से बात करने के लिए पर वो भी तो उससे वह बात नहीं कर पाती अगली दिन मलिंडा का स्कूल का रिपोर्ट कार्ट ये घर पर आया था पिछले साल उसने बहुत ही अच्छा किया था पर इस साल उसके ग्रेट बहुत ही ज़्यादा कम हो रहे थे तो इस बात से उसके पैरेंट्स गुस्सा हो जायते है उ पूरे क्लास के सामने तुम्हें बोल कर सुनाना पड़ेगा ये बात मलिंडा को सहीं नहीं लगती है वो डेव की हेल्प लेती है और वह इस बात को लेकर प्रोटेस्ट करते हैं इस बात से नहीं बहुत ही ज़्यादा गुस्सा हो गया उसे प्रिंसिपल के बास लेकर जात अगर तुम्हें कोई बात अच्छे नहीं लगती तो उसके खिलाफ तुम्हें प्रोटेस्टों करना ही चाहिए पर तुम्हें बात भी करनी पड़ेगी सबको अपना पॉइंट बताना पड़ेगा इसके बाद कुछ टाइम बीद गया था आज वैलेंटाइन डे है मलींडा नोटिस करती है कि उसकी फ्रेंड रेचल यह एंडी को डेट कर रही है यह बात उसे बहुत डिस्टरब करती है आठ लास में मलींडा की बेंडिंग बहुत अच्छी हो रही थी फ्रीमन ने उसे पिकासो का वक दिखाया तो नहीं लगता था कि मलींडा भी उस तरीके से कु अपसा हो गई थी एंडी ने कहा कि मुझे लगा था कि वो तुमारी फ्रेंड है रेचल कहती कि वो मेरी फ्रेंड नहीं है एंडी कुछ भी करकर उसे मना ही लेता है यह सब सुनने के बाद मलींडा घर पर आकर अपने क्लॉजेट में छुपकर जोर से चिला दिया इसके बा पर फिर भी मलींडा को किसी ने नोटिस नहीं किया था तो रात में वो घर पर आ जाती है अगले दिन मलींडा से मिलने के लिए हैधर आई उससे कहती कि मुझे तुमसे फ्रेंड़िप तोरनी नहीं चाहिए थी हैधर के ग्रूप को स्कूल को डिकोरेट करने का काम दिया ग मलींडा इस तरीके से विक्टीम बनने से तंग आ चुकी थी वो स्कूल में जाकर टेनिस टीम के लिए ट्राय करती है और वो बहुत ही अच्छा खेल रही थी मलींडा एक कंफ्रिक्ट में थी उसे लग रहा था कि रेचल को से सब कुछ सच बता देना चाहिए अगर वो ऐस नहीं करती तो शायद एंडी उसे भी हड कर देगा उसके साथ जो हुआ था इसके बारे में उसे किसी ना किसी से तो बात कर रही थी वो फिर रेचल के पास आ जाती है उसने रेचल से पूचा कि क्या तुम और एंडी कपल हो रेचल कहती कि सब कुछ बहुत ही अच्छा चल वो एंडी को इस बात को लेकर कंफरेंट करती है एंडी इससे गुसा हो गया और चला जाता है रेचल ने फिर उससे ब्रेक अप कर लिया था नेकसिन में हम देखते है कि मलिन्डा के फादर की जॉब चली गई थी तो अलग अलग जगा पर वो इंटर्यू दे रहे थे हैं म मलिन्डा कहते कि मेरी फोटो किसने भी ली नहीं थि ने यहाँ मँधा इसके बां मलिन्डा फ्रीमंण के पास अए श्कूल अब को कुल खतम होने वाला था तो फृम्ण इस जॉब छोड़ रहे थे फ्रीमण ने कहा कि इस तरीके से स्टूड को चैस्ट करना चीज मुझे अच्छे नहीं लगती हर को यूनिक होता है मलिंडा उन्हें अपनी ड्राइंग्स दिखाने के लिए लेकर जाती है पूरे सेमिस्टर ने मलिंडा ने बहुत सारी ट्रीस की ड्राइंग मनाई थी और हर एक बहुत ही जादा यूनिक थी यह सब देखकर फ्रीमन के आखों में उन्हें बहुत अच्छी लगी थी वो चले गए और उसके बाद एंडी मलिंडा के पास आ जाता है उसने कहा कि तुम्हें रेचल को यह सब बात नहीं बतानी चाहिए थी उसे फिर से जबरदस्ति करने लग जाता है मलिंडा एसेड की बॉटल लेती है और एंडी के आख मे एंडी को जेल में जाना पड़ा मलिंडा की मदर को जब में बात पता चले तो उसे बहुत सपोर्ट करती है मलिंडा भी अब सब कुछ बताने के लिए रेडी थी फाइनल योग खुद के लिए स्टैंड करने के लिए सीख गई थी यह मूवी हमें सिखा कर जाती है कि सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल नोटिवेशन आइकों दोने मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एंग नर्मुए के साथ अब तक लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखिया